अब आने पहुंच चुके गाईज आटर मात्र बूर है अपने शतक से ओ बाना चॉड इस बार करेक्शन हुआ रही है लेकित भी क्लियर करेगा जो है कवर्स की फील्डर को आटर माऊ चॉड प्रेंट चॉड अब रही है जो है लगा तुर सिगे शाइद एया हुआ टो था तो इस पड़ के मार्न पार टाफ था प्रावड शॉट एिए बहतरी चाहली ये वारी ये वहतरी चॉड है और छट्के के साथ जो है शैंसुरी कर करेंगे पूरा और इस बा वाला शॉट। आपक्स के एक सु बत्रिस का स्ट्राइट पंगरा चॉके चार्ट शक्के सब्सक्तर की दो इसो तूरन साउद आफ्रिका इत्व आए देखिये कि यहां पर जो है भारत शॉट। आप सभी का इंडिया वोसे साउद आफ्रिका फस्ट टेस्ट मैच यहां पर पिसले एपिसोड और अब देख चुके हो कि यहां पर भारत ने शुरुवात में गेंदबाजी करके साउद आफ्रिका के तोते उड़ा दिया थे लेकिन वहाँ पर कुछ अच्छी पार्टनेशिप हुई माकरम हुए और एरवी के बीच में तो इसके वज़े से साउद आफ्रिका ने एक डिसेंट टोटल बना लिय है जो कि है 295 रंस का तो यहां पर गाईस साउथ अफरिका की बैटिंग जो है खतम हो जोकी है अब आच चुकि है भारत की पहली इनिंग अब यहां से अपने को देखना है कि कितने लाइक रन बना पाती है भारत और कितना लीड ले पाती है क्योंकि पिछ बहुत कटिन है तो चलते है गाईस बेरा कोई डाइविस्ट के सीधा मैच के अंदर ओर राइट गाईस यहां पर बैटिंग आचुकि है भारत की और ओपिन करेंगे यहां पर कटान और देवत पडिकल चलिए ओपिन कर लिए गाईस हमने पडिकल के साथ पहली गेन और यहां पर थोड़ स लोगी एंगेडी कदमों पर उप्लम कराने का कोशिश और को सॉलिड़ी जो है डिफेंस कर रहा है यहां पर और यहां पर दूसरी गेन लोगी एंगेडी एक बार फिट से फॉल अलेंट डिलिवरी यहां पर आउट स्विंग बाहर तरफ सीम थोड़ सब मूवमेट हुई बहुत जादा नहीं क्योंकि एंगेडी के जो है डा जादा मुवमेंट वे लाइक होता जादा स्विंग होती निनकी गेंद अब देखते हैं अगले गेंदवाज और कौन-कौन खिला रहा है मैं इनका लाइक बोलिंग लाइनप भी तक चेक नहीं कर रहा है साउथ अफरि इस वार थोड़ा सा लेक्स टंपर थी गेंद इसको फ्लिक कर सकते लेकिन फाइलेक पीटर था वहां एक रन मिल जाता लेकिन खाता खुलता हमारा एक लीस्ट 295 की लीड है नॉट बैड इस पिच्च कूपर जहां पर बहुत जादा मुश्किल में थी साउथ अफरिका एक देवतर पडिकल अच्छा कर रहे हैं आज कल फिलाल अभी लाइक तीन चार मैचस से जो अच्छा स्टार्ट दे रहे हैं आप भारत को और वही चाहिए एक पर्मनेंट ओपरिनर बन सकते हैं हमारे साथ देवतर पडिकल और दूसरी अच्छी चीज़ की राइट हैंड और देवतर देवतर पडिकल तो एक पर्मनेंट ओपरिंग पेर बन सकते हैं हमारे साथ और या पेक और रबाड़ा या कगीश और रबाड़ा जो है यह अच्छा का स्विंग और सीम करा सकते हैं इंको तो थोड़ा सबल के खेलना पड़ेगा बाकी एंगीडी उतना थ्रेड अब नहीं गेंट के साथ पुरानी गेंट के साथ और यह अंगीडी थ्रेड रहेंगे क्योंकि फे पुरानी के साथ वो जो है कटरस डालते हैं और slower वंस जाद़ डालते हैं अंगीडी slower bouncers जाद़ डालते हैं तो वो थोड़ा सब देखना पड़ेगा अपने को लेकिन नही गेंद के साथ यहां का गीशतो रबाड़ा इनका वाई कोई तोड़ नहीं है बहुत समहल के खेलना पड़ागा तो अच्छी स्पीड के साथ स्विंग और सीम कराते हैं वही थ्रेड है गाई जबी फिलाल तो जादा कुछ वो धार दिखी नहीं है भी रबाड़ा की गेंद बाजी में आई तो पहला ओवर है लेट सी किस तरीके से गेंद बाजी बहुत कुछ निरवर करेगा साथ अफरिका के लिए जिस तरीके से गरें गराबाड़ा जो है इनिशल के सुरू के ओवर्स डालते हैं साथ वर चली इस बार उपर की तरफ गेंद ओवर पर सी थोड़ क्या लास्ट गेंद में दिख सकता है ओ इस बार इन स्विंग गाईज इस बार पढ़के केंद कच्छा खासा तरीक तरफ आई और सीम भी करिए पढ़ने के बाद तो यह देखे इसी भी बात कर रहा था मैं कि अगर यह वाली केंद आहिम छोड़ते तो यहां पर स्टंप के पास, like maximum इनका pace मैं भी तक देखा हूं, so 40, average इनका रहता है 135 something, तो इसलिए यह जो slower गेंद और पुरानी गेंद के साथ जाधा खतर नाग है, comparatively तो नहीं गेंद, अभी एक और तगड़ा पेसर क्यों भी खिलाया साओ तो अवरेकान, I don't know, या खिलाया तो क्यों उसको स अगातार 11 गेंदों में 11 रन, यही काम करना होगा, शुडवाद के पीस ओवर गाई, क्योंकि ultimate test है यहापे, पिछ खतरनाक है बाइद अभी, हमने जब गेंद वाजी करी थे, आपको याद ही होगा बाई, क्या ही बहतरीन वाली swing और सीम होने को, like देखने को मिल रही दी अ यहापे खतरनाक है, बट अगर हम लोग समय बिताएंगे, इस पिछ की उपर, तो फिर जो है, अराम से runs है, बस समय बिताने की ज़रूरत है, और एक अच्छे लीड की ज़रूरत है, क्योंकि day 4 और day 5 में हम नहीं चाहते की 300 something like, you know, हम chase करे, डाइसो आइसो की तासबास chase करना ठीक है, डाइसो भी उपर नहीं, डाइसो भी उपर जहाँ गाड़ी गई, वहाँ मैचार, चलिए इस बार cut shot, बैटरी शॉट मारा है, और क्या power उस शॉट में की फ्रेंस को पार करेगी, जी हाँ, और पहला चोह का आता हो गाईस, बल्ल मोखा नहीं, किसी फीडर के बाद सीधा चार, सीधा C8 टायर के बाई, उस पर रूपे और C8 टायर की बीच पर टकराया जाके, 4.4 अबर गाईस, 20 रन, यहाँ पे सुलुवाद तो अच्छी करी है, मारत ने, अब बस इसी को बरकरार रखना होगा, एक अच्छी partnership लगानी पड़ेगी पड़िकल के साथ मिलके, अपने को, चुले गाई, तसरन हमारत हो चुके अभी, कगीस और रबाड़ा बाई, दो बर डाले हैं, 8 रन दिये फिलाल, और यह मुश्किल होती है गाईस, बोलर को, जब आपके सामने एक राइट एंड और लेफ एंड कॉबरेशन ह लगातार वो जो है, आपको लाइन में परिवर्तन करना पड़ाता है, तो वो थोड़ा सा इश्यू होता है, वही इश्यू मुझे लग रहा है थोड़ा बाड़ा के साथ, अगर यह आपर दोनों के दोनों राइट इंड बैट्समन होते हैं, तो यह लगातार एक चैनल पर गेंद बाजी करता रहते हैं, ओ, काफी सब बाहर, हलकता जो है, गेंद शौट वी, वाइट देगे अंपायर, बट खाता को सकती थी यह गेंद, ड्राइब मारना चुआते थे, बॉल की लेंट से बहुत ज़्यादा दूर, वहां बनता नहीं था कोई भी ड्राइब, चले सब मुश्किल होगा, लेकिन यार, वही चीज है, टेस्ट में चल रहा है, कौन सा वाइटी 20 है की, पूरा फील यह लोग खोल देंगे, तो ओवियसली हमारे स्लोट में यह नहीं की तो भाई टांग देंगे, कोई दिक्कत वाली बाती है, इस बार चलिए, बैतरीन कवर ड् पूजिशन को देखे जड़ा, और बैट का पूजिशन देखिये, परफेक्ट लिए, यहां पे सिंक होता हुआ और वहां पे टाइमिंग बहतरीन, इजी बॉई, इस बाराल का तो स्विंग करी है, काफी सथा उबर थी यह लेकिन, मार सकती हम इसको ड्राइव लेकिन, वह यह भी बहुत जदा बाहर है, इजी लीव, थोड़ा सा बाहर वाली गेंद को भाई, छेड़ना नहीं है अभी अपने को, खास तौर से अभी दस ओवर, दस ओवर भाँ थोड़ा सा ट्राइव कर सकते हैं, लेकिन, दस ओवर तो बिलकुल दी, बिलकुल दी भाई, मुझे पाता है ना, यह मैं बल्ला लगाने जाओंगा, बॉल तक कम्प्लीट लीच नहीं घर पाऊंगा, और थोड़ा वाद भी खिनारा लेकाना सिद्धा पॉइंट के हाथ पो जाएगी है, तो 4.43 का रनेट चल रहा है गाई, साथ ओवर हो चुके, तीन ओवर और अभी जेलने होगी, यहाँ पर गेंदवास को विकेट निकालने के लिए, पहला विकेट निकालने के लिए, भारत का, 264 का और लीड फिलाल गाई, चली है, इस बार फिट से थोड़ा सो रूम दिया है, और वहाँ पर जो है ड्राइब कर दिया पॉइंट के बगल से, दो रंग चुरा इस बार फिर से मारा रहा है, फिर से रूम दिया था हलका सा और वहाँ पे इस बार बीट करेंगे फिल्डर को, आई तिक तो टाइमिंग भी बैतरी नहीं और चौका मिल जाएगा, पॉइंट पर, स्क्वार कट बढ़िया, खेल स्क्वार कट दी था, था ड्राइवी, लेक पर उसको भेदा है, चली है, एक दब पॉइंट के पकल से कोई मोगा रही है, बैतरी चार हो, तो इसी तरीके से कुछ जो है, अपने को बॉंडरी बीच पर निकाल ली गोड़ी और स्ट्राइक रोटेट लगातार अगर हम करते रहेंगे न, तो आराम से जो है, इस लीड क भी कतम करेंगे और अपना भी लीड देंगे, चली है जबार, ओईजी, मुश्किल हो सकता था यहाँ पर, बढ़िया कॉल, हमारा लाइक कमने कैंसल कर रहा उस रण को, पड़िया कॉल जो है दोरा लेना चाहते थे, लेकिन वहाँ बढ़िया कॉल कैंसल कर रहा, दरवाई स सीधा रन आउट होने का चांस था है, यहाँ अनफोर्स्टेट विकेट हो सकता था, यहाँ बढ़ियाली, हलका सा इंस्विंग थी गई, अगर थोड़ा सो रंदर आती तो मुश्किल हो पड़ सकते थे, पड़ियाल, पड़ियाल भाई, अराम से, अब आ चुके हैं वियान मुल्डर, पहला ओबर है और पहली गेद, वियान मुल्डर के दम जड़ में, हलका सा ओबर पिच हुई है, लेकिन यौर का डालने का ट्राई कर रहे थे हैं, एक दम जड़ में गेद, आठ ओवर गाईस, यहाँ पे 38 रंज भारत के, एक बिना विकेट के, बिना विकेट के और के इजबार फिर से चलिए, उपर वाली गेद, सेम काईट ओ डिलिवरी, और इजबार मौखा नहीं चूगे, थोड़ा सो रूम बनाया अपने लिए, बैतरी शोट निकाल दिया है, डड़क ड़ड़क के जा रही है, नहीं पहुँच पाई के लिए कि चार रंज जो है असानी से ले लेंगे दोरों ही बल्लेवाज, बैतरीन रनिंग विड्मी देविकेट्स, चार रंज चुराली भाइद, भाग भाग के, लेट्स वोट वी वांट, शोली है, एक दबाउत हो वाई अच्छा काउसा बनी है, पांच कर रंड जा चुका है, एक अच्छे रं ग अच्छे रंड भी भी होने के पास लीड, तो बड़ अपने को वही चीज है, वो प्रेशर खुद पर नहीं लेना है, सामने वारे टीम पर पास करना है, यह देखिया है, इस बार फेर से बाहर की तरफ गेंद, मुल्डर, वो जो है थोड़ा सीम, वो थोड़ा सा मदद दे इस बार स्टम टू स्टम, परिवर्तन, लगातार जो है, चेंजेस कर रहे हैं बॉलिंग में यापिंग, अलगला टाप्स की गेंड आल रहे, क्रॉफ सीम टेलिवरी थी लाएक पिछली वाली, यह देखिया है, फेर से पाहर की तरफ सीम, बट मुवमेंट पता नहीं क्यों दिखा है, ओ, यह आगे ना वाई, मारको यंसन, लेफ्ट आम, मीडियम, शलिए, इनका ओवर थोड़ सा रहेगा, मतब क्रूशल, यंसन और रबाड़ा, और यहाँ पर गईज एक विक्ट गिरा दे, मैं क्या बोल रहा था आपको, यही बात कर रहा था मैं, देवर्त पड और अब आच चुके हमारे साथ केल रहा हो, कुछ तो बहस हुई हमारे साथ, मुल्डर की, कुछ बोला भाई मेरे को अभी, मुल्डर ना, देख मुल्डर बहुत लोग पंगा ले चुके मेरे साथ, ओ, हलका सा मुमेंट, इस बार हलका सा सीम हुआ है, इस पड़ते के बाद भाई अब जाके थोड़ा सा मुमिट दिख रहा है वोजे लगता मारको यंसन ने कुछ तो टिप्स दिया है इनको मुल्डर को यह देखे जड़ा में एक बार फिट सेगे लगातार भाई परिवर्दतर यहाँ पर कर रहा है मुल्डर दो से तीर ओवर लाइक यही देख रहा हूँ मैं डाल भाई अभी डाल बहुत दो ऊपर डाल रहा है यह च्छाली एस भी बॉल के लिए तैयार थे पहले सी पता था कि यह वाली बॉल डालने वाले है बैतरीन शॉड गाई यहाँ पर मुल्डर जो लगाता है जो कुशिश कर रहते हो वहाँ यह और कर रालने का और अब बल्लेबाज ने बता दिया वाई कि अगर आप सेम काइंड ओव डिलिवरी यहाँ बॉलिंग खिलाएंगे अपने को तो आपका यह यहाँ होने वाला चली इस वारी सीटा फिल्टर के हाथ पर है एक रण चुडा लिया है इसली स्ट्राइक रखेंगे केल राहो अपने पास शॉड बाइदर बैतरीन तक है इस वो पिछलो वाला यहाँ पे खाता खोली है बाइदर केल राहोल ने साथ किये तो बे एक रण चुड़ी है सॉड़े डिवेंटम सीधी मुल्डर मार कोई अंसन नहीं आए अब अपने खिलाफ राइट एक भी और अभी उनका खेलने के लिए ने मिला मुझे अब इंतजार कर रहा हूं मार कोई अंसन काई चलो चलो वाई एकसरसाइज होगी हो तो अभी है हो जाए वाई थोड़ा सा चलो यह आपे दूसरी गेंद मुल्डर की और फिर से लाइक लगातार जो है अपने को यह मुल्डर ऊपर खिला रहे हैं ठीक है इनका भी गेम बजाना पड़ेगा इनका लाइक मैंने ओल्मोस्ट लेंथ पिक कर लिया है इनकी सेम काईड ओव लेंथ ही रही है उपर की साइड डिलिवरी इजी बॉइए इस बार थोड़ा सा सामने की तरफ बहुत ज़्यादा रूम बनाया थोड़ा सा और जो है डखेल दिया उसको कवर ड्राइब दिशा तरफ या फिर लाइक देट हलका सा बाहर की तरह उसको मार दिया है एक्स्टर कवर्स कूपर से गाईज यहां पे छे रन के लिए है यहां पे क्लियर करें के फैंस को बैतरीन तरीके से सीधा सेकेंड टीर में वाड़ा च्याट मुल्डर की भाई अभी तोड़ाई होने वा अब मुझे समझ आगे वाई कि इनका जादा कुछ वैरीशन वैरीशन है नी वही यह इनका जो है च्वार फिर से बैतरी शॉट कवर ड्राइव और क्लियर करें के लिए गैप में है शॉट और टाइमिंग भी बहुत अच्छा हुआ है आज प्रिश्टन बारा शॉट नही रोक लेंगे बाई दमटीप में होना चेह था चौका बट बची गया है वहाँ पे अच्छा प्रियास बट चारर ले ले लेंगे बाद के तब भी यह देखे है लास्ट कीन गाईज मुल्डर की क्या सीधा रखेंगी या फिर जो है आउट और दॉस्टम ओके हलका सावट ओड और स्टम फिर से से दिशा में मार दिया कवर्स की और इस बार भी टाइबिंग उतना ही है तो रोक लेंगे मुझे लग रहा है तीन रन या चार रन बाल बाल बचे हैं और यहां पर उवर्ट रूगावा गाइस मिल जागा चौका एक टाइम पर आईक जान हलक में आगे दी चलिए जीक साथ 50 रन पूरे एक रन चुरा लिया वहाँ पर लेकिन यार लिटरली वहां बचे है किया राहूल अगर वहां डिरेक्ट हिट होती तो किया राहूल यहां पपवेल की तरफ जा सकते थे वापस मार को यहां सब्सक्राइब किलाल करगी शुरा वाड़ा का जो सेकेंड स्पेल के लिए लाया गया है साथ और आपको जारा वह गाइस चल रहा है डे टू का फर्स्ट शेशन ही अभी तक एक गंटा खेला है अम लोगों ने और तेतर रन बना दिये एक विट उसान थोड़ा सा बोल सकते हो कि फिफ्टी-फिफ्टी है अभी भी बैच मलब फिलाल तो क्योंकि एक विकेट भी लिया है यहां साउथ अफ पार फिल्ड को बीट करेगी और मेलेगा चौका उपर थी थोड़ा सकें फोला लेंड डेलेवरी गाइस कगी सोर राबाड़ा और गती अच्छा देते हैं आपर राबाड़ा तो वह आपे सिर्फ टाइम करने की देर होती है जो वुल्डर वुल्डर थोड़ा सा गती कम द सीधा निकल लिएंगे आप पबिलिन तरफ कहीं न कहीं एजवेज लगके मामला कतम हो जाएगा हमारा चाली इजवार फिर से प्रिशिजन वरा शॉट और इजवार फिर से टाइमिंग 143 किलमेटर पर आर की स्पीड और बोलर गती का स्तमाल गाइस इक्जेक्ली यह देख यहीं पर स्लोर डालते रबाड़ा तो मुश्किल होता शॉट को क्लियर करना यह देखे फिट से गयाप में है और बाई साब यहाँ पे तुड़ाई कर दिये कगीश और रबाड़ा की लेकिन इस साइड जो है आउटफिट हल का साथ स्लोर है I don't know क्यों बट है नाइट ती कर रहे होगी यहाँ पर रिस्क नहीं लेंगे चौथे रन के साथ तीरन इस गुड़ अरड़ी काफी तेज कहल रहे हैं गाइस 49 में साथ क्या रहोल की थो और सब बेटिंग देख लेते हैं गाइस अब इस तरीके जो है बल्लेवाजी कर रहे हैं आपे क्याल रहोल यह देखिए बाहर की तरफ सीम सीम तो भाई करार है रबाड़ा लगाता है पहले भी रबाड़ा की गेनवाजी सीम हो रहे थी अब यंसन की मैंन अब इता खेला नहीं तो मुझे पता नहीं बाकी इन लोगों को भाई पता होगा नेक्स्ट ओवर देखो हम आते हैं एंसन के सामने यहां मुल्डर आते हैं कौन आता है ओ यह क्या हुआ भाई यहां पिक डॉप था और मोस्ट चार्स गाद कीपर ने जो है लपक लिया है और विराई नहीं कीपर जो है क्या चैलेंज लोगे विकेट है वहाँ क्लियर विकेट है बैतरीन आउट स्विंग डिलिवरी यहां पर रभड़ा की वहां पर छोड़ दिया था कैच स्लिप कॉर्डर में लेकिन कीपर ने जाके जो है नीचे से बैक अप देके भाई पकड लिए वहां पर विकेट अधर भाई मुझे लगा एक टाइक में मैंने भी भाई मुझे लगा चूर दिया कैच तो मैं भी शान्त होगे चूटिया वाई अब क्या करोगे वहां जैके कीपर कप कैसे प्रिकर्ड हुआ नीचे से ले लिया कैच एक मिट मैं आपको रीपले द दिखाता हूँ आपको यह देखे रबाडा की जो है हां या बाल की तरफ सीम आउट स्विंग टिलिवरी और हलका सा लाइक मूब होना चाहिए था लेकिन थोड़ा सीधी रही गाइस यह देखे छोड़ दिया था है यहाँ पे इरवे ने और यह देखिए बाई का कहा जब प्रिकट हो गया बंदा और एक हाँ से कैज ही पकड़ लियो उसने खदर राग भाई खदर राग राहुल की लुटिया डो दिवाई राहुल अल्मुस्ट बच गए थे यहाँ पे बट नीचे समय बंदा आके कवा आके पकड़ गया कैज च्वाल यह आगे बढ़ते हैं ग मारको यंसन पहली गेंद खेली है मारको यंसन क्यों पहले भी चौका मारा वाई उनको एक विकेट लिया है बाइद अबे मारको यंसन और ये विकेट अब रवार्डा के नाम भी है अरे भाई बड़ा शॉट बारे का प्रियास नो गेंद है गईस नो बॉल गाईस नो बॉल पैर की आइटिंग सो बाहर निकला याँ पैर कडम बाहर नहीं निकाला वाई क्रिस से यंसन शाली एजबार बैटरी शॉट बार एजबार हवाई आत्रा पे और वन बाउंस में लिगा चौका लेग साइट पर अगर आप डालते रहेंगे तो यहाँ पर तोड़ाई हम करते रहेंगे क्योंकि पूरा पूरा भाई फील्ड खाली है सारका सारा फील्डर उपर लगाया हुआ है इन लोग है मुझे क्या है बस फील्डर ही तो क्लियर करना है मिट्स टाइम होगी तो होगी वो देखा जाएगा बट इतना तेज मारूंगा लाइक अगर कनेक्ट करूंगा तो अब्स ली मिट्स टाइम तो नहीं होने वाली चक्का भी मिल सकता है यंजन कहां तक हो सकते हैं लेकिन देखना पड़ेगा ओ ये खदरना गेंथी हलका सा जो है तेज गती से डाली इस वार गेंदी और बीट करा है गती से फिलाल गाईज हमारा रनिट जो है छेका आ चुका है ओ इस बार कवर्स की उपर से मारा गाईज क्लियर करेंगे बैतरी शॉट और पहली मन बना लिया था शॉट का पता था एंगल लेकि बाहर की तरफ आईगी गेंद इसी ने जो है कवर्स की उपर चक्का स्वार यह देखें एक दब मेडल करा है गाईज उस गेंद को और बैतरीन साउंड आप साउंड जा समझे होंगे चक्का के रियर होने वाला है एक सूरने स्पीटर का तो यहाँ पर चे चार चार चावदर ना चुगे और एक बॉल एक्स्ट्राज चार फिर से के लिए कैचेक नी बांग है लेकिन ओवियोसली वहाँ क्लियर करें यह फिल्डर को और स्क्वार लेक्ड क्यूपर से बनवाँ उस शौका तो बाही इनकी भी होगी यांसन वुल अपना गेम प्लैन यही रहता है जब कुई बोलर खतरना लगे ना तो उसको पूरा ट्रेक से उड़ा दो इसकी इतनी तोड़ाई कर दो कि वह भाई अपना लैंठी लाइन बूल जाए सब यह देखो रिशापंद बन जाओ मतलब जो रिशापंद करते ना काम बास बास व अब टेस्ट में आई पेल केल लेते त्यार वो लोग तो वही वही काम कर रहो ओविसली लाइन और लेंद भी खराब हो जाएगी यहांपर तो बोलर कहां कहां गेंद डालता है आपको तो आपके मन पसंद स्लोट में गेंद डालेगा बोलर यहांपर समझात हुए विरिया जो भी आरेन का नाम केरमर साइज दे प्रनौशेट नहीं कर पा रहो लेकिन आइद होपसो आप लोग समझ जाएंगे चलिए विराट कोली स्टाइक पर एक आथ गेंद देखेंगा वाई विराट कोली को किस तरी किसे खेलता है ओ एज लगा इसमार विराट कोली पहली गेंद हल्क असाथ थिक एज भाग के शाली रहे क्यों स्टम्स जाके नहीं टक रही कागी सुर वाडा एक वे ले चूके कॉन dol farms आप है क्या एक और रिकाल सकते हैं और वार शाट गेंद होवर इसका मिलेगा ऊवर थ्रू का बाई का मिलेगा बाई का मिलेगा शोका क्या चाहरग यहाँ पर हल के हाथ उसको चिप करना चाहते थे विराट कोली गैप में थोड़ा से समय ले सकते हैं थोड़ा क्या अच्छा गल समय ले टेस्ट में जो कौन सो आई टी टोइटी ओ बंडे है यहाँ पर समय नहीं है, समय ही समय है पूरा को पूरा धिन पड़ा हुआ है, यह पूरी दिर बल्लेवाजी करनी है आज अपने को चली है, इस बार फिर से गैप में है और यहाँ पर सिंगल लेंगे और स्ट्राइक देंगे विराट कोली को 183 का ट्रेल बचाएगा इस लीड अब बाकी है 183 की अगर हम 183 और पूरे करते हैं, एक अच्छे स्टेट में आ जाएगी भारत mentally क्या बोल सकते, मुराल उपर हो जाएगा भारत का फिर उसके बाद जो हम लीड के तरफ बढ़ेंगे और वहां से 50-100 भी लीड ले लेते हैं मैं यह नहीं बोला कि 300-100 लीड ले लो, 500-100 लीड ले लो, 100-100 अगर लीड ले लेते हैं तो एक अच्छी स्टितीम बोलूँगा भारत को, फिर उसके बाद आप जानती हो हमारी गेंदवाजी किस तरीके की है बाई इस्टंप उड़ा उखाड़ देंगे आरे लोग के हम, देखते जाईए अब गाईस और अगर 100 की उपर तो फिर मुझे कोई दिक्कत ही नहीं है, अगर 100 की उपर जितनी वी लीड हो भाई भारत के लिए ओविसली बोनस है, बट 100 से कम नहीं, 100 की लीड चीए यार अब लीस्ट, क्यूकि अपने को चेस करना है गाईस, डे 4 और दे 5 में, तो वो थोड़ सा फ्यूचरिस्टिक सोच है मेरी अभी, वो फ्यूचर को थोड़ सा सोच के, क्यूकि फिर दे 4 डे 5 में अगर कोलाप्स लड़ सकें अट लिस्ट हम, यह नहीं कि बाई 400 लगा दी हूँ हाँ पर साउथ अफरिकान है, और फिर एकदम भाई मैच बचा ही नहीं हमारे लिए भारत के लिए, है ना, तो ही बाद कर रहा हूं मैं भी, इसलिए थोड़ सा हमारा रहना क्रीश पर गाईस, बहुत ज़र रिकार्स ब्रेक करने तो लगाता हा रन बर आने पड़ेंगे, पहला मेरा टार्गेट वही है गईस, 100 सेंचुरी इंस टेस्ट मैच अचोनली, वालब सो सेंचुरी सो टेस्ट मैच अचोनली, वालब सोर मलब वो ही बोल रहा हूं, सो सी ऊपर तो अपिसलम खेल जाएंगे, हमारे देखले आप लेकिन सो टेस्टमेच सो टेस्टमेच में लगानी यह बोलना चाहता हूँ और बंडे में भी सो सेंचुरी लगानी है और पचास सेंचुरी एटलीस टी-ट्वेटी में देखते हैं कर पाते हैं यह possible है हम लोग कर सकते और अगर आप नहीं agree करते हैं तो आप करिए कि नहीं कर सकते हैं comment ज़रू करना guys यह question चलो मैं आप लोग से पूछता हूँ मेरा तो like है milestone आप देखते कितने लोग agree करते हैं कि आप लोग कर पाएंगा नहीं कर पाएंगा तो come on guys comment करिए कि क्या हम लोग 100 century test match 100 century in one day और 50 century at least in T20 लगा सकते हैं मतलब कि 200 century career board में obviously लंबा तो हम खेलेंगे कौन सब्सक्राइज वाला तुनों टंकी रहेगा तेखते हैं फिलाल मुझे मैंने career board उतना जादा लंबा खेला नहीं है किसी भी cricket में अब इसका देखते हैं भाई क्या retirement कर देते हैं क्या फिलाल तो age हमारी 23 something रहेगी let me देखना पड़ेगा मुझे जाके starting में कि कितनी हमारी age चल रही है भी 23 something रहेगी और काफी early है भी हमार बाद अच्छा कासा time है cricket खेले के लिए तो let's see चल यह मुल्डर गाईज हैं आपर आ चुके हैं फिलाल 32 रन दिये हैं 4 ओवरे 5 ओवर डाल रहे हैं आपर ओवर सवापत और इस स्वाइक रखेंगे विराट कुली अपने पास और आप देखें मैदान भर रहा है गाईज दोबारा like starting में जो है कम थे दर्चक और अब जैसे थोड़ा थोड़ा ओहो ओहो विराट कुली यहाँ पर पुल शॉट बैटरी यहाँ पर लेक साइट तरफ धकेल दिया है दो रन की मांग है तीब मी मिल जाएंगे विराट कुली को आना मिश्के लोगा यहाँ पर कीपर की तरफ गलाट एंड पे थोड़ा विराट कुली भाई पहुंचे भी नहीं अभी लिटरली अगर बॉलर के एंड बे थोड़ा करते है यहाँ विकेट हो सकता है गलाट एंड पे थोड़ा इस्ट्वर लेक के फिल्ड रगा फ्रेम में नहीं थे वहां में राइड कोली अगर आराम्स धाड़कावी की भी बहुत जितना भाई तो आराम्स भाई वहां पे कोली का रन आउट मिल जाता बड़ वही चीज है तीरन लाइक अपने को भी मुश्किल हो सकते थे यहां पे गाईस रन एड हमारा बहुत बहतरी चल रहा है छे का चल रहा है एक सो बहातर का और अभी को है कट शॉर्ट पॉइंट के हाथ में बहतरी फिल्डिंग वहारा हलका सा रूम दे रहे हैं यहां पर रबाड आई नो क्यों दे रहे हो उसलिए दे रहे ताकि हम चिप मारे या फिर थोड़ा सा उड़ा के जो है शॉर्ट खेलने का ट्राइ करें लेकिन अबनी करने वाले या बैकवोट पर जाके पॉइंट की उपर से निकाले या थार्ड में की उपर से ताकि जो है कैंच वे चोड़े हमारा गरवाडवा इतना आसान थोड़ी ना यार सत्तर वोल खेल जोका हूँ ऐसी विगेट थूट ना दे दूँगा ओ ये खतरना के काफी जादा बॉड़ी के क्लोस गाईज बाउंसर यहाप है एक सो बाहत्तर का ट्रेल है लेट सी पूरे दिन में तो देखते है कोशिश हमारी यही है कि आज का दिन है न डे टू इसमें हम अट लिस्ट ट्रेल को जो है नलीफाई करते हैं अब देखते है डे टू में हो जाता है या फिर दे ट्री का कुछ पार लाइगी का सेशन लगता है अब डेपेंड करेगा थोड़ा सा हमारी उपर भी और थोड़ा सा खोली को पर भी इस तरीकिस दोनों लोग बेटिंग करते हैं अब विसली अकेले हम तो नहीं कर पाएंगे उपर इन खतम श्रानीस बाइब बैटरी पुल शॉट है कोली का और कोली अक्सर मारते इस टाइप को शॉट दूर रहना असानीस है अराम से पहुंच जाएंगे पुली वहाँ पर श्राली है इस बार गैप में मारे का प्रयास कवर्स की दिशा में और सीधा फिल्डर के आप पर मार कोई आंसर वहाँ पर तैनात करे गए और यहाँ पर जो है फिंगर स्पिनर आ चुके केशाब माहराज इस पिन को जो है इंटर्ड्यूस कर दिया है फिलाल साउथ आफ्रिका ने अब देखना यह होगा कि किस तरीके से स्पिन खेलती है इस पिचके उपर पहला ओबर है इस पिन का ओविसली हमारे स्पिनर्स ने तो गाई अच्छे का से विकेट्स लिए तब देखते हैं लोग के जो स्पिनर्स हैं वो किस तरीके से गेंदवाजी करते हैं कि टर्न और जो है इनलों के लिए अवेलेवल है या नहीं अवेलेवल गाईज या इस पार ओफ पेन केश अप महाराज की पढ़ने के बाद अंदर की तरफ आई सौरिड डिफेंस वहाँ पे अपना हमें आपको थोड़ा सा वो दिखा देता हूँ तो अभी भी जो है गाईज पहला सेशन ही चल रहा है डेटू का और भाई पहले सेशन में 111 लगा थी भारत में दो वीड़े दुक्सान पर अरे इस बार पैटरी चॉट है डाउन दग्राउंड चक्का मारे का कोश्च कर रहे तो लेकिन वहाँ पे जो है निचले इससे में लगी और इसकी वज़ा से लेकिन तब सीधा गया शॉट लेकिन वो एलिवेशन नहीं मिला बानवे पहुँच चुके गाईज आटर मातर दूर है अपने शतक से ओ बड़ा शॉट इसमार करेक्शन हुआ रही है लेकिन तब भी क्लियर करेगा जो है कवर्स के फील्डर को चुर्ण वन वाँ शॉका हलका सा जो है लगा था मुझे कि शायद यहाँ केच आट हो सकता हूं लेकिन जब किलियर हो गया वो तो फिर ठीक है बाई सब बढ़के महारा शॉट डाउन दा ग्राउंड शॉट बैतरी इन यह देखें आपको रीपले में दिखा दो वाड़ा शॉट पिकर असब गेंद को थोड़ा से उपर की तरफ थी है लकाता लैंड को पीछे खीचा था केचाब महाराज ने और बैतरी शॉट गाईज वहाँ पर यह देखें कदमों का अस्तमाल यह दे बढ़िया टाइमिंग वाड़ा शॉट कदमों का अस्तमाल बैतरीन टाइमिंग वाड़ा शॉट मदा आगया वाई देखें यह देखें एकदम नीचे लिए से लगी गईज बहुत थोड़ा सागर और मेडल उती या कहीं उपर लगती तो फिर अपने को भाई वो मिल सकता था लाइक यह नो सिक्स छक्का भी आ सकता था वाली गेंद पर बट कोई बात नहीं आलकर बहुत जादर नीचे लगी यार इसलिए मुझे लगा कि साइथ मिस्टाइम हुए है या मिस्ट हुए है बट ठीक है क्लियर हो गया अट लिस्ट लास्ट में हो चाली इसमार यह वहतरी शॉट है और चक्के के साथ जो है सेंचुरी को इक और करेंगे पूरा और इसमार स्टीटियम के पार वाला शॉट आउट अट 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 वपार्क एक सो बत्रिस का स्ट्राइक डिट पंदरा चौके चार चक्के ससतर की तो एक सो तो रन साउथ आफ्रिका की तोड़ाई यह देखिए आ आट वपार्क मारा यह वाले शॉट पेक सो बयालस मीटर का चक्का है गाई इस मैसे भीट केशब महराज को फेर से मारा है वाई सेम काइंड ऑफ डिलिवरी और दूबार अट वपार्क देख टूबएक दो चक्के दोनों की दोनों स्टेडियम के पार वाई इससा वे तना अज दोरों गया एकदम आउड अदो पार्क और यहां बै कप्तान समझा रहे कुछ तो केशब महाराज को बड़ समझ नहीं आ रही उनको अभी ओर रे भाई यह तो इकदम निचलेस से में लगी थे वाली बॉल यह तो बाई वो अपने बढ़ के माराज को शॉट यह बाई सामने की तरफ डाउन दा ग्राउंड और आउड अदो पार्क दोनों बाई बैक टू बैक चक के और स्टेडियम के बाहर दो गेंद माँवालो बाई आवाब दो गेंद बाई खोदी हमने अच्छी बात ही पैसे नहीं लगेंगे अपने वरना पहले वाई जो भी गेंद खोथा तो उससे पैसे लगते तक बड़ यहाँ पे जो अप्रिशेशन मिलेगा क्या पता एकाद चेक भी मिल जाए एक्स्ट्रा मैसे लेट मारने के मैसे चक्के मारने के यहाँ उल्टा पैसे मिलते हैं बड़ बड़ चक्के मारने के लिए पैसे देरे नहीं पड़ते हैं बॉल खोणे के यह सबसे बड़ी चीज वरना फिर हम नहीं मारते हैं चक्काद का च्छाल यह यहाँ पे 144 रिंगी लीडर रही है मात्र गाईस और 122 रिंगी लुक्सान 25 वर के बाद भारत 6 का चल रहा है यहाँ पे अल्मोस्ट रन रेड और विराट खूली फिलाल 32 में 16 ओ ईजी बॉई और यहाँ पे हम गाईस खेल दर सतक लगा गए 80 गेंदो में 109 रिंगी अल्मोस्ट 100 गेंदे होने वाली है 20 गेंदे और 3 ओगर इजी बॉई अलका सा एंगीडी जो है वो गतीब परिवर्दर कर रहा है क्योंकि गेंदा वो जो है पुरानी हो चुकी है तो अभी यहाँ पे आप गाईस देखे ना और पेस वेरीचन और इजी वाइड नहीं लेना है अच्छा कॉल वहां कोली का तुकी मुश्किल में पढ़ते हुआ कोली अगर रन के लिए जवाते तो डिरेक्ट हिट मतलब गोन और एकर कीपर के आप में रहे तो अच्छा का सब मौका था वहां तब भी आउट करनेगा तुरिश्की सिंगल लुइंग की इडी फिलाल तो कटर्स देखने के नहीं मिली है लेकिन मिलेंगी ज़रूर जब भी डालेंगे तो उनको पता क्योंकि मुझे पता है यार मैंने डाली है इस बिचको पर कटर्स अच्छी कासी मदद है कटर्स को पर शाइज बार निकाल दिया थार्ड वन की तुरफ और पीच्छे टीपर फिल्डर है एक रण मिलेगा यहां 110 पर पहुँच चुगे गाईज बाइद वैज और राइड यहां पर आचुगे केशब महराज अरे नहीं यार गलाश यहां पर रिवर स्वीप बेसिकली वो थूर असा थाड़ में की जो गैप है न पॉइंट और स्लिप के बीच में गली के बीच में वहां से निकालना चुआते थे बट एक्जेक्ली ट्रेवल कर गी हो आज सेकंड स्लिप पे पास पीटरसन कैच पकड़ाया है और अनफॉर्टन बिचिट गाईज यहां पर 110 रन बना के आज गाईज आउट होगे हम पाँच चोके और किते चके पता नहीं पाँच चके समस्तिंग थे हैं मेरे लेक्सी यहां पे फिलाल स्क्रिप मारूंगा देखते कितने बनाती है बारत अब मैं ज़रा स्खूर काड़ आपको दिखा देता हूँ तो ले भाई मैं क्या बोला था आपको यही होता है अगर हम भाई उपर सोड़ गए न आप देखिये विराट कोली ने 35 बनाए जो विराट कोली हो हनवा ब्यारी दिख रहे बाकी 20-30 रन में डबल डिजिट नहीं मानता 30 रन ठीक है 30 रन एटलीस होने चीए बाकी देखो सब ने हग दिय वाई दुबारा से और 295 की लीड थी मैं क्या बोला था कि यहां पर अपने को सौरन के एटलीस लीड चाहिए होगी कम से कम सौरन की लीड अगर वो डे फॉर ए डे फाई में हम बड़ा चीज अवाइड गरना चाहते हैं और यहां पर क्या हुआ अभी भी 40 रन की लीड है स तीस रन की जो लीड है मेंटल मेंटली प्रेशर अब उनकी उपर रही है तीस रन एक्सव ही मिलें उनको अब जो बल्लेवाजी करने आएंगे अगर वहाँ तीन सो रन लगा दिये गलती से भी आपको चीज़ करने पढ़ेंगे वो भी कब डे फॉर एंडे फाइव डे टू समाप तो चुका है यहां पे लाइक डे थी तो पूरा बैडिंग करने वाली है साहुत अफरिगा आई नो अब डे फॉर और डे फाइव आप जाओगे चीज़ करने के लिए और गलती से तीन को बहुत एक्साइब मेरे कोई लाइक मुझे लग रहे है को तोड़ा चिप करना पड़ेगा और फिनिश करना पड़ेगा मुझे अब समाल के बैटने करनी पड़ेगी लाइक अगर हम विगट नहीं देते ना वहां पर गलती से विगट होग या मेरा भी गला शौट था ह तो नहीं मानना चाहिए जब आपके सीधे बैट से रहना आ रहो क्या ज़रूरत है आड़े त्रेड़े फालतु के शॉट के शॉट कहल रहागा एक मिस्टेक से सीकूंगा लाइक और अगले जो इनिंग में जो है मैं फालतु के शॉट्स नहीं खिलने वाला लेकिन अब ग भारत यहां से नहीं चाहेगी कि मैच हारे पता नियार थोड़ा सा एज तो है साउथ अफरिका के पास लेकिन तब भी ट्राइट करना में क्या बोराई है तो ट्राइए हम करेंगे अपने एज से पूरा कि हम इस मैच को बना सके किसी भी तरीके से अगर 200 तक किसी भी तरीक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना चैनल पर आप नहीं हो तो बैल नोट भी साना एक रूब तो प्रेस करना बागी मिलते गाईज आपसे नेक्स्ट एपिसोड में भारत की गेंद बाजी के साथ तब तक ख्यार रखे अपना तैयार रही है यहां पर पता नहीं क्या तो इस तो टरनाने वाला है या फिर साथ अफरी काई मैच जीत लेगी तो बिलन तो तो होगी गाईज बहुत बहुत बहानक वाली मतलब दोनों की तुनों टीम यहां पर जान लगा देंगे अपनी तो मज़ा आपको आने वाला है तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द तब काई मैं गुष अपना एंट बढ़ी